फिल्म इंडस्ट्री में कई एक्टर्स ने विलन का रोल निपाया है और इंडस्ट्री में विलन्स को जो मकाम हासिल हुआ है वो अभी तक बड़े-बड़े सुपर्सचार की किस्मत में भी नहीं होता अब विलन की बात की है तो उसी में नाम आता है प्रेम चोपडा का उनक उनके फैंस का मानना है कि वो बॉलिवूड इंडस्ट्री में सबसे अच्छे रैपिस्ट का करदा निभाने वाले एक्टर्स में से एक है अब भले ही प्रेम चोपडा ने फिल्मों से दूवी बना ली हो लेकिन असी के दशक में हर फिल्म में उनकी डिमांड काफी जादा होती थी एक खास बात यह है कि प्रेम चोपडा फिल्मों में आने से पहले अख़बार में काम करते थे आज उनके बर्डे पर हम आपको बताते हैं उनसे जुड़ी कुछ दिल्चस्प बाते हैं प्रेम चोपडा की शुरुआत मूबे में उन्हीं लोगों की तरह हुई थी जिनकी आखों में सपने होते हैं और जेब खाली होती है प्रेम चोपडा के साथ भी ऐसा ही कुछ रहा उन्होंने स्टूडियो और प्रोडक्शन हाउस के कई बार चक्कर लगाए फिर भी उन्हें कहीं काम नहीं मिल रहा था बड़े शहर में रहने खाने का जुगार करने क लिए वो नौकरी तलाशते हुए टाइमस ओफ इंडिया के दफ्तर पहुचे यहां उन्हें सर्कुलेशन डिपार्टमेंट में नौकरी मिल गई यहां जमदारी बड़ी थी उन्हें बंगार उडिसा और बिहार में अखबार की सर्कुलेशन की देखते का काम मिला था इसी प्रेम सुपर हिट रही थी प्रेम चोपडा ने हिंधी फिल्मों के साथ साथ पंजाबी फिल्मों में भी काम किया है तक्रीबन 380 से जादा फिल्मों में काम कर चुके प्रेम ने जिंदगी के 60 साल इंडस्ट्री को दे दिये उन्होंने करीब उन इस फिल्मों में विलन का रोल निभाया और उनके डायलोग आज भी लोगों के जबान पर कायम है